पाकिस्तान सुपर लीग की नौवीं एडिशन इस हफ्ते प्रारंभ होने वाली है, जबकि बचाव वाले चैंपियन LAHORE QALANDARS शनिवार को गद्दाफी में ISLAMABAD UNITED के खिलाफ मुकाबला करेंगे। अब तक दोनों टीमों ने एक दूसरे से सत्रह मैचों में मुकाबला किया है। ISLAMABAD ने उन मैचों में नौ जीते हैं, जबकि LAHORE ने आठ जीते हैं। LAHORE QALANDARS बनाम ISLAMABAD UNITED PSL 2024 के लिए क्रिकेट बेटिंग टिप्स और मैच की पूर्वानुमान। लेकिन इससे पहले यदि आप इस मैच से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। मैच शुरू होने से पहले आधा घंटा पहले वे आपको बताएंगे कि कौन सी टीम मैच जीतेगी और कौन सी टीम मैच हारेगी। तो देर न करें और जल्दी से Raghav क्रिकेट विश्लेषण में शामिल हों। तो आइए आगे बढ़े। LAHORE QALANDARS पिछले सीजन में शानदार थे। टीम ग्रुप स्टेज के दौरान पॉइंट्स टेबल के शीर्ष पर समाप्त हुई और दूसरी बार टाइटल जीतने के लिए आगे बढ़ी। जब टीम एक नया अभियान शुरू करती है तो वह मजबूत शुरुआत करने का प्रयास करेगी। LAHORE QALANDARS के पास लीग में सबसे मजबूत सीमा हमले हैं और उन्हीं पर भरोसा करेंगे कि वे अच्छे परिणाम दें। न्यू बॉल हमले का नेतृत्व शहीन शाह अफरीदी द्वारा किया जाएगा, जो पिछले संस्करण के शीर्ष पांच विकेटलेकरों में शामिल थे। उन्हें हरिस रौफ, जमान खान और मोहम्मद इरफान के साथ जोड़ा जाएगा। रशीद खान के पूरे सीजन के लिए अनुपलब्ध होने के साथ धरातल पर आधारित दल लगातारता के ऊपर अधिक भरोसा करता है। सिकंदर राजा को गोलकीपर के रूप में टीम में शामिल होते हुए भारतीय खिलाड़ियों की कमी के साथ LAHORE QALANDARS की बैटिंग कमजोर सा लगता है। अब वे विशेषज्ञों फखर जमान और अब्दुल्लाह शफीक पर प्रदर्शन करने के लिए भारी आशीर्वाद रखेंगे। अंत में अंतर्राष्ट्रीय प्रतिष्ठिता के अभाव में मध्य क्रम भी कमजोर लगता है। ISLAMABAD UNITED ISLAMABAD UNITED PSL में सबसे सफल टीमों में शामिल है और अब तक दो बार ट्रॉफी जीत चुके हैं। उन्होंने पिछले तीन सीजन में प्लेऑफ में पहुंचा है और इस बार भी ऐसा ही करने की उम्मीद करेंगे। ISLAMABAD को घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय प्रतिष्ठिता के बीच सही मिश्रण मिल गया है। बैटिंग इकाई दुनिया भर के टी ट्वेंटी विशेषज्ञों से मिलकर बनाई गई है, जिसमें जॉर्डन कॉक्स, एलेक्स हेल्स और कॉलिन मनरो शामिल हैं, जो टीम को एक मुकाबले जीतने योग्य योग्यता बनाने में मदद करेंगे। स्क्वाड में इमाद वसीम, शादाब खान और टॉम करन जैसे कुछ गुणवत्ता ऑलराउंडर भी हैं, जिन्होंने सबसे कम समय में खेलने का अनुभव किया है।
सीमा हमले का नेतृत्व पाकिस्तानी अंतर्राष्ट्रीय नसीम शाह द्वारा किया जाएगा और इसे टाइमल मिल्स, रुमान राइस और मैथ्यू फोर्ड की सहायता मिलेगी। हालांकि LAHORE QALANDARS की तरह ISLAMABAD भी धरातल पर आधारित दालों को लेकर ज्यादा भरोसा करेगा। पिच और शर्तें। लाहौर में पिच पहले हाफ में बैट करने के लिए अच्छी है। यहाँ उपलब्ध है अच्छी मात्रा में बाउंस और गति और बैटमैन अपनी शॉट खेल सकेंगे। तेज गेंदबाजों को अपने लाइन और लंबाई के साथ सटीक होने की आवश्यकता होगी। यहाँ औसत पहले इनिंग स्कोर लगभग एक सौ पचासी है। पिच दूसरे हाफ में थोड़ा धीमा होता है और स्पिनर्स की मदद करता है। अंतिम ग्यारह खिलाड़ियों को घोषित करने के बावजूद यह एक मुश्किल मैच है। तथापि स्क्वाड को देखते हुए हमें लगता है कि इसलिए में इस मुकाबले में ISLAMABAD UNITED का एक एज है। कई अंतर्राष्ट्रीय स्टार्स LAHORE QALANDARS के लिए अनुपलब्ध होने के कारण उन्हें कठिनाई का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए अगर आप जानना चाहते हैं कि कल का मैच कौन जीतेगी तो आप स्क्रीन पर दिखाए गए व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। मैच शुरू होने से पहले आधा घंटा पहले वे आपको बताएंगे कि कौन सी टीम मैच जीतेगी और कौन सी टीम मैच हारेगी। तो देर न करें, जल्दी से राघव क्रिकेट विश्लेषण में शामिल हो और हमारे चैनल की सदस्यता करना न भूलें। अगले वीडियो में मिलेंगे। देखने के लिए धन्यवाद।